गिरगिट ही नहीं, घरों में मौजूद छिपकलियाँ भी बदलती हैं रंग। नहीं जानते होंगे चौंकाने वाला कारण। आज हम आपको घरेलू छिपकलियों से जुड़ी एक चौंकाने वाली बात why house lizard colour gets dark बताएँगे, जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। आपने ये तो देखा होगा गर्मी आते ही घरों में छिपकलियाँ नजर आने लगती हैं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें रेप्टाइल से खास डर नहीं लगता है, मगर जो लोग उनसे डरते हैं उन्हें छिपकलियों से भी ऐसा डर लगता है मानो वो उन्हें मगरमच्छ की तरह निगल जाएँगी। यूँ तो घरेलू छिपकलियाँ कॉमन हाउस गेको खतरनाक नहीं होती हैं, मगर जब वो इंसानों से डरती हैं या उन्हें कोई खतरा लिजर्ड चेंज कलर महसूस होता है तब वो अजीबोगरीब रवैया अपनाने लगती हैं। आज हम आपको घरेलू छिपकलियों से जुड़ी एक चौंकाने वाली बात why house lizard colour gets dark बताएँगे, जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। आपने ये तो देखा होगा कि गिरगिट कैसे अपने परिवेश के अनुसार रंग बदल लेता है। वो जिस चीज़ पर बैठता है उसके जैसा रंग धारण कर लेता है। पर क्या आप जानते हैं कि घरेलू छिपकलियाँ भी रंग बदलने में माहिर होती हैं? घरेलू छिपकलियाँ क्यों बदलती हैं रंग? जी हाँ, घरों में दिखने वाली छिपकलियाँ भी रंग बदल सकती हैं, हालाँकि उनका रंग उसी शेड में हल्का और गहरा हो जाता है। कई बार सफ़ेद छिपकली कुछ ही पल में गहरी भूरी दिखने लगती है। साइंस एबीसी वेबसाइट के अनुसार छिपकलियाँ आमतौर पर दो कंडीशन में रंग बदलती हैं। पहला ये कि जब उन्हें खतरा महसूस होता है तो वो सामने वाले खतरे को यानी दूसरे जीव को डराने के लिए रंग गहरा भूरा कर लेती हैं, जिससे वो और भी ज़्यादा भयानक लगने लगें। इसके अलावा वो अपने शरीर के तापमान को बैलेंस करने के लिए रंग को डार्क करती हैं। छिपकली ठंडे खून वाली प्राणी है। ऐसे में जब वो ठंडे परिवेश में जाती है तो उसका रंग काला होने लगता है, जिससे वो ज़्यादा गर्मी को शरीर के अंदर सोख सके। गिरगिट कैसे बदलते हैं रंग? अब आपको इसी के साथ बता देते हैं कि छिपकलियाँ या गिरगिट अपना रंग बदलते कैसे हैं। नेचर कम्युनिकेशन जर्नल में छपी 2015 की एक रिपोर्ट के अनुसार गिरगिट की चमड़ी में इरिडोफोर्स नाम के खास सेल होते हैं। इनमें खास तरह के पिगमेंट और नैनोक्रिस्टल पाए जाते हैं जो अलग अलग वेवलेंथ की लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं। गिरगिट अपनी चमड़ी में तनाव या रिलैक्स की स्थिति पैदा कर रंग बदलते हैं। टेंस और रिलैक्स की प्रक्रिया में चमड़ी में मौजूद इरिडोफोर्स का घनत्व कम ज़्यादा होता है, जिससे रंग बदलने लगता है।